बिहार के नवादा में दलित बस्ती में घरों को जलाने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है। राज्य के कांग्रेस समेत प्रमुख विपक्षी दलों ने नीतीश सरकार पर जबरदस्त हमला बोला है। तो वहीं इस मुद्दे पर Rahul Gandhi ने भी बिहार सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने बिहार की एनडीए सरकार की आलोचना करते हुए कहा कि ये राज्य में फैले जंगल राज का एक और सबूत सामने आया है, जो दलितों और वंचितों के प्रति सरकार की पूर्ण उदासीनता को दिखाता है। तो वहीं विपक्ष के इस हमले पर केंद्रीय मंत्री Jitan Ram Manjhi ने भी पलटवार किया है। आपको बता दें कि जीतन राम मांझी ने अपने ट्विटर में लिखा है, हमारे देश में विपक्ष की विचित्र लीला है। विपक्ष के लोग पहले दलितों पर अत्याचार करवाते हैं, फिर उस घटना को मुद्दा बनाकर सरकार के कार्यशैली पर सवाल उठाते हैं। नवादा की घटना में जिन लोगों की गिरफ्तारी हुई है उसमें 90 फीसदी लोग एक जाति विशेष के हैं और राजद समर्थक हैं। Rahul Gandhi जी अब इस पर कुछ बोलेंगे या फिर चुप्पी साध लेंगे। एक अन्य ट्वीट में जीतन राम मांझी ने लिखा कि मैंने अभी नवादा डीएम और एसपी से बात की है। घटना में शामिल अपराधी गिरफ्तार किए जा चुके हैं, जो फरार हैं वो भी जल्द ही सलाखों के पीछे होंगे। पीड़ितों को राहत दी गई है, पुलिस वहां कैंप कर रही है। मैं खुद वहां 22 सितंबर को नवादा में अपनों के बीच रहूंगा। आपको बता दें कि Rahul Gandhi ने अपने ट्वीट में लिखा है, नवादा में महादलितों का पूरा टोला जला देना, 80 से ज्यादा परिवारों के घरों को नष्ट कर देना बिहार में बहुजनों के विरुद्ध अन्याय की डरावनी तस्वीर उजागर कर रहा है। अपना घर संपत्ति खो चुके इन दलित परिवारों की चित्कार और भयंकर गोलीबारी की गूंज से वंचित समाज में मचा आतंक भी बिहार की सोई हुई सरकार को जगाने में कामयाब नहीं हो पाई। सरकार पर हमला बोलते हुए Rahul Gandhi ने अपने ट्वीट में आगे लिखा कि भाजपा और एनडीए के सहयोगी दलों के नेतृत्व में ऐसे अराजक तत्व शरण पाते हैं जो भारत के बहुजनों को डराते हैं, दबाते हैं, ताकि वो अपने सामाजिक और संवैधानिक अधिकार भी न मांग पाएं। और प्रधानमंत्री का मौन इस बड़े षड्यंत्र पर स्वीकृति की मोहर है। बता दें कि Rahul Gandhi ने आगे लिखा, बिहार सरकार और राज्य पुलिस को इस शर्मनाक अपराध के सभी दोषियों के खिलाफ त्वरित और सख्त कार्रवाई कर और पीड़ित परिवारों का पुनर्वास कराकर उन्हें पूर्ण न्याय दिलाना चाहिए। आपको बता दें कि कांग्रेस के नेता इस दलित बस्ती में 80 से अधिक घरों में आग लगाने की बात कह रहे हैं। वहीं इस मामले में नवादा पुलिस का कहना है कि जिला के मुफस्सिल थाना क्षेत्र के ननौरा के पास स्थित कृष्णा नगर दलित बस्ती में 21 घरों में आग लगाई गई है। उन्होंने बताया कि प्रारंभिक जांच से पता चला है कि बुधवार शाम हुई इस आगजनी की घटना के पीछे भूमि विवाद हो सकता है। पुलिस का कहना है कि इस घटना में कोई घायल नहीं हुआ है और पुलिस ने इस मामले में 10 लोगों को हिरासत में भी ले लिया है और अन्य आरोपियों की तलाश भी की जा रही है। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।